हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Windows 11 में keyboard problem को troubleshoot कैसे करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में यहाँ पे सिस्टम टैब नहीं सेलेक्ट है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके आपको सिस्टम टैब सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके केस में भी ये ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा troubleshoot, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको सबसे नीचे दिख जाएगा अदर troubleshoot, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा कीबोर्ड, इसके आगे आप देखेंगे तो यहाँ पे रन लिखा होगा, तो आपको क्या करना है, इस रन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से उसको troubleshoot करना शुरू कर देगा और जो भी प्रॉब्लम होगा ऑटोमेटिक उसको डिटेक्ट करके उसको fix कर देगा। इसके बाद ये विंडो आ जाएगा, तो आपको क्या करना है, यहाँ से इसको क्लोज कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको भी यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, अब आप कीबोर्ड को चेक कर लीजिएगा, आपके केस में काम करने लग जाएगा। यदि फिर भी काम नहीं करता है तो आपको क्या करना है, इसको आपको दूसरे यूएसबी पोर्ट में कनेक्ट करके देखना है, या नहीं तो आपको क्या करना है, किसी और सिस्टम के या लैपटॉप के अंदर इसको कनेक्ट करके देख लीजिएगा आपका कीबोर्ड सही है या नहीं है। तो ये दो चीज आप कंफर्म कर लीजिएगा। अगर मान लीजिए फिर भी काम नहीं करता तो आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको डिवाइस मैनेजर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से डिवाइस मैनेजर ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे कीबोर्ड दिख जाएगा, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। क्लिक करते हैं इसके नीचे आपको कीबोर्ड जो कनेक्ट होगा वो ये कीबोर्ड यहाँ पे आपको दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस कीबोर्ड के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपडेट ड्राइवर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आप ऑटोमेटिक के ऊपर क्लिक करके इसको अपडेट कर लीजिएगा। यदि कोई ड्राइवर अपडेट होना होगा तो वो ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएगा। यदि आपके केस में अपडेट नहीं होता यानी ऑलरेडी अपडेटेड दिखाएगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे बैक पे क्लिक करके बैक आ जाना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेकेंड ऑप्शन दिखेगा ब्राउज माय कंप्यूटर ड्राइव, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे सेकेंड ऑप्शन दिख जाएगा let me pick up for list, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपके केस में जो भी कीबोर्ड कनेक्टेड होगा उसके हिसाब से यहाँ पे जो अवेलेबल होगा वो यहाँ पे आपको दिखा दे देगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको कीबोर्ड वाला सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, यानी तो आप यहाँ पे कंफर्टेबल डिवाइस भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे चेक कर लीजिएगा आपके केस में कौन सा काम करता है, उसके हिसाब से यहाँ पे कोई एक सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद इस तरह से ऑटोमेटिक यह ड्राइवर अपडेट हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। इसके बाद इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, एक बार सिस्टम को रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट करने के बाद अब आप चेक कर लीजिएगा जो आपका कीबोर्ड का प्रॉब्लम आ रहा था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.